Hello everyone, welcome to let's revise. आज की वीडियो में हम बात करेंगे intelligencetheory की एक और थियरी की, जिसमें हम बात करेंगे थर्स्टन की ग्रुप factor theory की। इससे पहले मैंने स्पेयरमैन की टू factor theory आपको समझा दी है एक वीडियो के थ्रू। वो वीडियो आपको इस चैनल पे मिल जाएगी और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अभी मैंने उसकी प्लेलिस्ट नहीं बनाई है, जब दो तीन वीडियोस हो जाएंगी आपकी इस थ्योरी पे तब मैं जा कर के उसकी प्लेलिस्ट बनाऊंगी, तब आप इजीली उसको चैनल से डायरेक्ट देख सकते हैं। इस चैनल पे आपको धीरे-धीरे करके सारी जो भी आपकी साइकोलॉजी, फिलॉसफी और बीएड के जितने भी कोर्सेज हैं, आपके जो भी सब्जेक्ट्स हैं, उनसे रिलेटेड आपको वीडियोस मिल जाएंगी। ये आपकी एक इंपॉर्टेंट थ्योरी है जो कि आपके हर टीचिंग एग्ज़ाम में पूछी जाती है और ये बीएड पर्पज़ से भी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। अगर आप एक टीचिंग, पीपल टीचर हो या आप किसी भी टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हो तो आपको ये कुछ इंटेलिजेंस की थियरीज हैं जो आपकी ज़ुबान पे होनी चाहिए, आपको इनके बारे में पता होना चाहिए। तो ये वीडियो बस इसलिए है कि मैं आपको इन थ्योरीज़ को बहुत ही ईजी वे में समझा सकूं, जिससे आप अपने एग्ज़ाम में बेटर कर सकें। टाइम को बिना वेस्ट किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो या कुछ नहीं समझ में आए तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो। तो यहाँ पे आप पिक्चर देख सकते हैं, ये पिक्चर है थर्स्टन की। इनका पूरा नाम है लुइस लियोन थर्स्टन। इन्होंने ही आपकी ये ग्रुप factor theory दी है। इन्होंने इस थ्योरी को 1930 में दिया था और ये एक अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट थे। वैसे तो आपको ये थर्स्टन ग्रुप factor theory के नाम से ही मिलेगा, लेकिन इनका full name Louis Leon Thurstone था, जो कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ। इन्होंने क्या किया था, स्पेयरमैन की जो टू factor theory थी उसको ही इन्होंने एक्सटेंड किया था ग्रुप factor theory में। आपको पता है टू फैक्टर थियरीज थी, जी फैक्टर एंड आपकी एस फैक्टर। ऑल्सो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने सेवन Primary mental abilities पे फोकस किया था। ठीक है, इनके अकॉर्डिंग जो मेंटल एबिलिटीज़ होती हैं वो सेवन टाइप्स की होती हैं। ओके, और उन्हीं पे इन्होंने फोकस किया था, जिसको लेकर के इन्होंने एक टेस्ट बनाया था जिसे यहाँ पे PMA बोलते हैं। PMA means test of primary mental abilities. इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा था कि इंटेलिजेंस कोई सिंगल या जर्नल एबिलिटी नहीं है, और इसी के बेसिस पे इन्होंने सेवन मेंटल एबिलिटीज़ की बात की थी। पहले ये क्या थी, सेवन ही Primary mental abilities थी, बट लास्ट में इसके बाद में क्या किया इन्होंने, उसमें टू और ऐड कर दी थी, जिसके बारे में हम क्या करेंगे अभी आगे बात करेंगे। तो अब हम यहाँ पे एक एक मेंटल एबिलिटी को देख लेंगे। आप बहुत ध्यान से सुनिएगा, जिससे आपको ये सारी जो एबिलिटीज़ हैं वो क्लियर हो जाएंगी, जिससे आपको ये जो प्राइमरी फैक्टर्स हैं ना ये क्लियर हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपके Different types of primary factors दिए हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपका है वर्बल कॉम्प्रिहेंशन। आपके वर्बल से रिलेटेड टू हैं, आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हो। एक आपका वर्बल का ये होगा एंड आपका दूसरा ये है वर्ड फ्लुएंसी। ये आपकी वर्बल फ्लुएंसी फैक्टर नाम से भी जानी जाती है, ठीक है ना। एक फर्स्ट है आपकी वर्बल कॉम्प्रिहेंशन फैक्टर। इसमें क्या होता है, इसमें जो एबिलिटी होती है पर्सन की वो अंडरस्टैंड, वर्बल मटेरियल को अंडरस्टैंड करने की होती है। अगर मैं सिंपल वे में कहूँ तो जो कुछ भी कोई सामने वाला समझा रहा है या जो भी वो रीड कर रहा है, बुक से रीड कर रहा है या कोई सामने समझा रहा है, जैसे मैं समझा रही हूँ, तो आप या सामने वाला पर्सन उसको कितना बेटर अंडरस्टैंड कर पा रहा है, इस एबिलिटी को हम वर्बल कॉम्प्रिहेंशन फैक्टर बोलते हैं या एबिलिटी बोलते हैं, ठीक है। लैंग्वेज को कितने अच्छे से इंसान समझ पा रहा है, ओके। देन अगर हम इसके दूसरे वर्बल फ्लुएंसी फैक्टर की बात करें, जो यहाँ पे वर्ड फ्लुएंसी नाम से है, तो इसमें क्या होता है, इसमें अगर आपने कोई क्वेश्चन पुटअप किया तो सामने वाला उसके लिए कितने जल्दी से, कितने कम टाइम में न्यू सेंटेंसेस फ्रेम करके, वर्ड्स को ऐड करके कितनी फास्ट वो आपको रिस्पॉन्स कर पा रहा है ना, उस एबिलिटी को हम वर्ड फ्लुएंसी एबिलिटी बोलते हैं। यहाँ पे हम आपको एग्जांपल दे सकते हैं किसी विटी पर्सन का। विटी पर्सन क्या होता है कि आपने कुछ पूछा एंड वो आपको फट से रिस्पॉन्स कर देता है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लेता है, आप कोई भी क्वेश्चन पूछे वो आपको फट से, एक हाजिर जवाबी पर्सन जो होता है ना, उसको हम एक परफेक्ट एग्जाम्पल समझ सकते हैं वर्बल फ्लुएंसी का। ओके, आई थिंक ये दोनों पॉइंट आपके क्लियर होंगे। यहाँ फर्स्ट में हम जो लिखा है या जो कोई समझा रहा है उसको कितने अच्छे से समझ पा रहे हैं, एंड वर्ड फ्लुएंसी में हम कितने अच्छे से रिस्पॉन्स कर पा रहे हैं, कितने अच्छे से अपने जवाब को दे पा रहे हैं वर्ड्स को या सेंटेंसेस को फ्रेम करके, ये आ जाता है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं मेमोरी की। मेमोरी को आपके हम सिंपल मेमोरी फैक्टर बोलते हैं। यहाँ पे आपको एसोसिएटिव मेमोरी भी दिख रही है, दोनों नेम सेम ही हैं। तो इस फैक्टर में क्या होता है, इस फैक्टर में वो एबिलिटीज़ आती हैं कि कितने अच्छे से आप अपनी जो प्रीवियसली आपने कोई चीज़ लर्न करी है उसको कितने अच्छे से एसोसिएट या फिर आप उसको रिकॉल कर पा रहे हो, कितने क्विकली आप उसको मेमोराइज़ कर पा रहे हो, आपकी जो मेमोरी है ना उसकी कैसी पावर है। सबकी मेमोरी की डिफरेंट डिफरेंट पावर्स होती हैं, किसी को जल्दी याद होती है, किसी को कम याद रहती हैं चीज़ें। तो बस हमें इसमें ये देखना है ना कि जो एबिलिटी है ना रिकॉल और एसोसिएट करने की, वो कितनी परफेक्ट है और कितनी सही है। नेक्स्ट हम बात कर, कर लेते हैं परसेप्चुअल स्पीड की। परसेप्चुअल स्पीड में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपका आ जाता है कि आप किसी चीज़ को, किसी लेटर को, किसी नंबर को या किसी पिक्चर को कितनी फास्ट उसको रिकॉग्नाइज़ कर पा रहे हो, ठीक है ना। कोई पिक्चर है, कोई आ, आपने कोई चीज़ देखी है, कोई नंबर है, लेटर है, जैसे बहुत सारी पिक्चर्स आपको दे दी गई हैं तो उसमें से आप कैसे रिकॉग्नाइज़ कर पा रहे हैं, कितनी स्पीडली उसको रिकॉग्नाइज़ कर पा रहे हैं, इसको हम परसेप्चुअल स्पीड फैक्टर बोलते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे न्यूमेरिकल एबिलिटी की। न्यूमेरिकल एबिलिटी में हम बेसिकली अर्थमेटिक कैलकुलेशन को इन्वॉल्व करते हैं, मतलब कि कोई पर्सन जो आपका अर्थमेटिक कैलकुलेशन है उसको कितनी रैपिडली कर पाता है, कितनी फास्ट कर पाता है। सिंपल जो आपकी बेसिक मैथ्स होती हैं, जो वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं ना मैथ्स की, उसको वो कैसे सॉल्व कर पा रहा है, ये जो आपकी एबिलिटी होती है उसको रैपिडली सॉल्व करने की, वो आपके न्यूमेरिकल फैक्टर में आती है। I hope आपको इतने क्लियर हो। नेक्स्ट आपका है रीजनिंग। रीजनिंग फैक्टर में हम जर्नलाइज करते हैं स्पेसिफिक से जर्नल की ओर, मतलब यहाँ पे आपका लॉजिक आ जाता है, आपकी मेंटल एबिलिटी आ जाती है, मतलब आप किसी चीज़ को लॉजिकली कितने अच्छे से समझ सकते हैं। तो इसको अगर हम देखें मेज़र कैसे कर सकते हैं रीजनिंग फैक्टर्स को, तो इसको मेज़र हम करते हैं लेटर सीरीज़, नंबर सीरीज़ या वर्ड क्लासिफिकेशन के थ्रू। बहुत सारे रीजनिंग के आपने पेपर दिए होंगे तो आपने देखा होगा कि उसमें आपको किस तरह से क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो वही रीजनिंग सॉल्व करने की जो एबिलिटी होती है ना, वो हमारी रीजनिंग फैक्टर में आती है। नेक्स्ट आपका है स्पेशल विजुअलाइजेशन। स्पेशल विजुअलाइजेशन में अगर हम बात करें तो यहाँ पे आता है कि कोई पर्सन जो स्पेस होते हैं ना, जगह होती है, उसको कितना बेटर परसीव कर पाते हैं। जैसे कि आपके आर्ट आर्किटेक्चर्स हो गए, इंजीनियर्स हो गए, आपके इंटीरियर डिज़ाइनर्स हो गए, वो लोग क्या करते हैं, वो लोगों को ब्लैंक स्पेस ही तो दिया जाता है एंड then वो वहाँ पे चीज़ों को डिज़ाइन करते हैं। तो स्पेस को देख करके वो विजुअलाइज करते हैं कि यहाँ पे किस जगह पे क्या चीज़ होगी और वो एक उसका परफेक्ट रिजल्ट निकालते हैं। अगर हम सिंपल वे में कहें तो आपको एक जगह दे दी जाती है जहाँ पे आप पज़ल सॉल्व करते हो, तो आप उस पज़ल को क्या करते हो, परफेक्टली एक परफेक्ट जगह पे फिक्स करते हो सो that कि वो पज़ल सॉल्व हो सके और जो आपका परफेक्ट फिगर है वो आपके सामने आ सके, ठीक है। तो यहाँ पे वो पर्सनस आते हैं, ये वो एबिलिटीज़ हम बात कर सकते हैं जो स्पेशल को कितने बेटर वे में स्पेस स्पेस को विजुअलाइज कर पाते हैं, यूज़ कर पाते हैं। तो ये हो गई आपकी primary factor of mental abilities जो कि आपकी सेवन है। यहाँ पे अभी मैंने बोला था कि आपके टू मोर ऐड हुई थी, एक थी आपकी डिडक्टिव रीजनिंग, ठीक है, जिसको मैं डी आर से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, एंड एक आपकी थी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर, ठीक है, आप इसको नोट कर सकते हो। फर्स्ट थी आपकी डिडक्टिव रीजनिंग एंड दूसरी थी आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर। अगर हम बात करें डिडक्टिव रीजनिंग की, तो डिडक्टिव रीजनिंग में हम क्या करते हैं, डिडक्टिव रीजनिंग में वो एबिलिटीज़ आती हैं कि इसमें हम जर्नलाइज जो हमारे पास रिजल्ट्स होते हैं इनको कितने करेक्ट वे में हम यूज़ कर सकते हैं। एंड सेकंड आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर, इसी पे प्रॉब्लम को इंडिपेंडेंटली सॉल्व करने की एबिलिटी हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी फैक्टर में आती है। तो ये दो फैक्टर्स थे जो आपके बाद में ऐड ऑन किए गए हैं इसमें, और इन्हीं फैक्टर के बेसिस पे थर्स्टन ने क्या किया था, एक नया टेस्ट ऑफ इंटेलिजेंस उन्होंने कंडक्ट कंस्ट्रक्ट किया था जिसका नाम था test of primary mental abilities. Okay, in short में हम इसको PMA बोलते हैं। आई होप आपको ये थियरी क्लियर हो गई होगी। अगर आपको किसी भी टाइप का कोई कंफ्यूजन हो, कोई भी आपको इसमें फैक्टर क्लियर नहीं हुआ हो, तो आप उसको कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। एज़ यू ऑल नो कि मैं आप लोगों के रिस्पॉन्स करती हूँ।